हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके और नौटिफिकेशन को सेलेक्ट कर लें ताकि आप देख पाए हमारे सारे वीडियो सबसे पहले क्रिस्मस इसा मसी के जन्म दिन के रूप में मनाया जाता है इसाई धर्म के लोगों का मानना है कि जीजस दुनिया में लोगों को सही रास्ता दिखाने आये थे क्रिस्मस हर साल 25 दिसंबर को मनाया जाता है इसाई समुदाय के लोग इसी इसा मसी के जन्म दिवस के रूप में मनाते हैं क्रिस्मस के मोके पर लोग एक दूसरी को उपहार देते हैं और गिर्जागरों को आकरशक ढंग से सजाया जाता है लोग अपने घरों के आंगन में क्रिस्मस ट्री बनाकर उसे रंग विरंगे खिलोनों से सजाते हैं गिर्चागरों में ईशू के जन्म से संबंधित जहांकिया तैयार की जाती है 24 दिसंबर की आदी रात ईशू का जन्म होना माना जाता है इसलिए गिर्चागरों में ऐसे बक्त पर विशेश प्रात्ना की जाती है कैरॉल गाय जाते हैं और अगले दिन धूमदाम से तेवार मनाये जाता है इसाई लोग ईसामसी को परम पिता परमेश्वर का पुत्र मानते थे इसामसी को ईशू के नाम से भी पुखारा जाता है इसाई धर्म के लोगों का मानना है कि जीजेस दुनिया में लोगों को सही रास्ता दिखाने आये थे आज हम आपको ईसमसी से जोड़ी पांच बातें बता रहे हैं इसाई मानिताओं के नुसार आज के हजारों साल पहले नासरत में गेब्रियल नामक एक स्वर्ग दूद ने मरियम को दर्शन दिया और कहा कि तू पवित्र आत्मा की और से गर्वबती होगी और एक पुत्र देगी जिसका नाम ईशू रखा जाएगा देतल हम मैं मरियम ने एक बच्चे को जन्म दिया जिसका नाम ईशू रखा दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपका इस बारे में क्या विचार है ये हमें नीचे दिये कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं साथी इस वीडियो को लाइक करें जिससे हमें और वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा